नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं SHIVANI ASTRO channel में। और जैसे कुछ लास्ट वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त क्या-क्या पॉइंट हमारे दिमाग में आने चाहिए और क्या-क्या पॉइंट हम देखें जिससे हमको प्रेडिक्शन करने में बहुत आसान है। तो पीछे कुछ वीडियोस में मैंने बड़े अच्छे अच्छे पॉइंट बताए हैं और उसके साथ साथ मैंने प्रश्न भी लिए हैं कि कोई आके आपसे ये प्रश्न पूछता है या ये प्रश्न पूछता है तो उसका उत्तर आपको कैसे देना, तो वो भी मैंने आपको बताए हैं। तो अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो कृपया देख लें। आज आगे हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और चलते हैं दूसरे प्रश्नों की ओर और कुछ नई टिप्स की ओर, जो टिप्स बहुत जरूरी हैं कुंडली देखते वक्त, जो हमें देखनी चाहिए और जिसका कि हमें बहुत अच्छा फल मिलता है। और वो अगर हमने देख ली तो समझिए कि आप अच्छे प्रेडिक्शन करने वाले बन जाएंगे। देखिए, आप सबसे पहले कुंडली में एक ये देख लीजिए, मतलब जो पॉइंट मैंने बताए हैं वो तो आपको देखना ही है पहले, सबसे पहले इसी पॉइंट पर मत आ जाइएगा। ये भी एक पॉइंट है। इस पॉइंट में ये है कि आप ये देखिए सबसे पीड़ित ग्रह कौन सा है आपकी कुंडली, सबसे पीड़ित ग्रह, यानी पीड़ित ग्रह का मतलब हुआ जो दो या दो से अधिक अशुभ ग्रहों से युक्त हो या दो या दो से अधिक अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो या सूर्य से अस्त हो तभी पीड़ित हुआ, या नीच की राशि में बैठा हो। भाई एक तो नीच की राशि में बैठा, ऊपर किसी अशुभ ग्रह से ग्रस्त हुआ। शुभ अशुभ ग्रह मैंने आपको फिर बताया, एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूँ। शुभ ग्रह गुरु शुक्र हैं, चंद्र बुध हैं, कंडीशन के अनुसार। पक्ष बली हो तो चंद्रमा शुभ ग्रह है, बुध अगर अकेला हो तो शुभ ग्रह। अशुभ ग्रह कौन से हैं? सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु, ये अशुभ ग्रह हैं नैसर्गिक रूप से, नेचुरली। तो अगर किसी ग्रह पे नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रहों की दृष्टि है, कुंडली के अनुसार अशुभ ग्रह शुभ ग्रह नहीं निकाल रहे हैं आपने, तत्कालिक रूप से नहीं निकाल रहे, नैसर्गिक रूप से किसी अशुभ ग्रह, जैसे यहाँ पर चंद्रमा बैठा है, आप देख चंद्रमा एक तो यहाँ वृश्चिक राशि में बैठा, वृश्चिक राशि इसकी नीच की राशि, तो कमजोर तो हो गया, लेकिन चलो एक ही एक ही चीज है इसके अंदर तो। और सपोज करो यहाँ मंगल बैठा होता आठवें भाव में, तो मंगल से ग्रस्त भी हो जाता, तो पीड़ित हो जाता। या यहाँ मंगल ना बैठा होता, यहाँ पे सूर्य बैठा होता चंद्रमा के साथ में, तो सूर्य से अस्त हो जाता। कितनी पोजीशन हो गई, तो दो ग्रहों से पीड़ित हो गया। या यहाँ मंगल देख रहा है और सूर्य के साथ बैठा है, तो तीन, दो या दो से अधिक ग्रहों से दस, एक तो नीच की राशि में हो गया, सूर्य से अस्त हो गया, प्लस मंगल से ग्रस्त हो गया, कितना इसके अंदर आ गया, तो ये बहुत पीड़ित हो गया। तो आपको देखना है कि आपकी कुंडली में सबसे पीड़ित ग्रह कौन सा है। आप लगाइए कि जो भी ग्रह अपनी नीच की राशि में हो, एक या एक से अधिक ग्रह से पीड़ित हो, फिर अगर नीच की राशि में ना हो तो दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित हो, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो या उनके साथ युत हो, तो उस केस में आपको देखना पड़ेगा कि भाई आप ईयर मार्क कर लेंगे कि आपका ये वाला ग्रह जो है वो पीड़ित। फिर आप ये देखिए जो ग्रह आपका पीड़ित वो कौन से भाव से बारहवां बैठा, जो ग्रह आपका पीड़ित है वो कौन से भाव से बारहवां बैठा है, जिस भाव से बारहवां वो बैठा होगा उस भाव संबंधित हानि होगी। ये मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता, ऐसे टिप्स आपको कहीं नहीं मिले, शास्त्रों में है, मैं ये नहीं कहता शास्त्रों में नहीं, मैं कोई अपने आप से सीख कर नहीं आया हूं ना मुझे अपने आप से कुछ पता है, जो कुछ पता है शास्त्र पढ़ के ही पता है, और वो शास्त्र अभी भी पूरे नहीं पढ़े हैं, बस पढ़ रहा हूं, लेकिन जितना पढ़ता हूँ जितना समझ में आता है आप लोगों को बता, ताकि आप भी शास्त्र जितने हमारे हैं, चाहे फल दीपिका है, चाहे बृहद पाराशर होरा शास्त्र है, इनको पढ़ना स्टार्ट करें, भावार्थ रत्नाकर है, ये जितना आप पढ़ेंगे उतना ही आपको फंडामेंटल्स क्लियर हो। ज्योतिष बहुत ही अच्छी किताब, कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो अब जैसे मान लेते हैं कि इस कुंडली में हमारा चंद्रमा पीड़ित, चंद्रमा एक तो नीच राशि में बैठा है, यहाँ मंगल है, मंगल से ग्रस्त है, या सूर्य बैठा है, सूर्य से ग्रस्त है, तो चंद्रमा बहुत पीड़ित है। तो चंद्रमा किस भाव से बारहवें है? तीसरे भाव से बारहवें है। ये पहला भाव, दूसरा भाव, तीसरा भाव, तो तीसरे भाव से बारहवां बैठा हुआ है। अच्छा, तीसरे भाव से बारहवां काउंट करोगे तो यहाँ से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो तीसरे भाव से बारहवां बैठा है। तीसरा भाव किस चीज का होता है? भाई का। तो भाई को परेशानी, तीसरे भाव से जो भी सजीव चीजें है उसको परेशानी होगी। पीड़ित ग्रह है, आपकी कुंडली का सबसे पीड़ित ग्रह या पीड़ित ग्रह है जिस भाव से बारहवां बैठा है, और वो भाव जिस सजीव को दर्शाता है, क्योंकि हर भाव किसी न किसी सजीव को दर्शाता है। जैसे चौथा भाव माता को दर्शाता है, तीसरा भाव भाई बहन को दर्शाता है, पांचवा भाव संतान को दर्शाता है। तो जिस भाव से बारहवां बैठा होगा उस भाव से संबंधित सजीव को परेशानी, तो भाई को परेशानी, ये तीसरे भाव से बारहवां बैठा है, ये इंपॉर्टेंट है। कुंडली में एक चीज और भी देख लेनी चाहिए, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि लोग कहते हैं साहब मेरे शुभ ग्रह की दशा तो स्टार्ट हो गई है, मतलब मेरे ग्रह, जो ग्रह मेरी दशा चल रही है वो लगन का मित्र भी है और अच्छी जगह केंद्र त्रिकोण में ही बैठा हुआ है, गोचर के अंदर भी पीड़ित नहीं है, तो मुझे उसके शुभ रिजल्ट कम, या मेरे अशुभ ग्रह की दशा स्टार्ट हो गई है, गोचर में पीड़ित है और कुंडली में भी वो ठीक से नहीं बैठा, छह आठ बारह में बैठा है, तो मुझे उसके अशुभ रिजल्ट कम मिलेंगे। ऐसा तो है नहीं कि ग्रह की दशा अगर तीन साल तक अंतर्दशा चल रही है तीनों के तीनों साल तक आपको रिजल्ट मिलते रहेंगे, तो कब मिलेंगे? तो उसमें शास्त्रों में लिखा है कि अगर आपके शुभ ग्रह की दशा चल रही हो तो शुभ फल जब मिलेंगे जब उस ग्रह की जिसकी दशा चल रही उच्च राशि में, स्वयं राशि में या मित्र राशि में गोचर में सूर्य या गुरु आ जाए। ये ध्यान दें, जिस ग्रह की दशा चल रही है उस ग्रह के शुभ फल जब मिलेंगे जब उस ग्रह की उच्च राशि में, स्वयं राशि में या मित्र की राशि गोचर में सूर्य या गुरु आ जाए। तो गोचर कुंडली आपको देखनी है और देखना है कि सूर्य गुरु उस राशि में आए हैं या नहीं, और किसी अशुभ ग्रह की दशा चल रही है तब, और इसके विपरीत किसी अशुभ ग्रह की दशा चल रही है तो उस ग्रह की नीच राशि में या शत्रु राशि में गोचर में सूर्य आए तो आपको अशुभ फल मिलना स्टार्ट हो जाए। मान लो कि आपकी शुक्र है या आपका मंगल है, मंगल की दशा चल रही है और मंगल आपकी डी वन चार्ट में कुंडली में छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा, छठे में है या आठवें में है या बारहवें में, आठवें या बारहवें भाव में बैठा हुआ है, आप ये लगा लीजिए, तो उसकी दशा तो आपके लिए अच्छी जाएगी नहीं। आठवें बारहवें भाव में बैठा है और ऊपर से एक दो ग्रहों से पीड़ित भी है, मान लिया ग्रस्त भी है अशुभ ग्रहों से, या सूर्य के साथ बैठा है और अस्त भी है, तो मंगल की दशा तो आपके लिए अच्छी जाएगी नहीं। अब तीन साल का टाइम है आपके पास मान लिया अंतरदशा के लिए, तो क्या तीन साल तक रिजल्ट आपको खराब ही मिलेंगे? तो प्रत्यंतर दशा भी आती रहेंगी, उसके हिसाब से रिजल्ट आपको मिलते रहेंगे, लेकिन उस तीन साल के अंदर भी पर्टिकुलर टाइम जब रिजल्ट मिलने का होगा, अशुभ फल मिलने का होगा, वो जब ही होगा जब मंगल की नीच राशि या शत्रु राशि जो जो है मंगल, उनमें गोचर में सूर्य आ जाए। गोचर कुंडली देखें, अगर गोचर कुंडली में सूर्य किसी पर्टिकुलर राशि में है और वो राशि मंगल की नीच राशि, कर्क है, मंगल की नीच राशि होती है और गोचर में सूर्य कर्क राशि में है, तो हम कहेंगे हाँ भैया अब अशुभ रिजल्ट मिलने स्टार्ट, या शत्रु राशि में आ जाए गोचर सूर्य तो अशुभ फल मिलने स्टार्ट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फंडामेंटल्स हैं जो आपको शास्त्रों के अनुसार हैं और शास्त्रों में दिए हुए हैं, बहुत ऑथेंटिक, इनको आप याद करें। तो आशा करता हूं आपको ये बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। और इसके अलावा नवंबर से हम लोग एडवांस astrology का बैच चला रहे हैं। आप में से जो इंटरेस्टेड हो वो नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद।